Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर फिफ्टीन है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था हानिल हानुई से कहता है, क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बन के मेरे मॉम डैड से मिलने के लिए चलोगी? हानुई कहती है, क्या? वो हानिल से कहती है, आप अपने मॉम डैड को बता क्यों नहीं देते कि आप शादी नहीं करना चाहते हैं? हानिल कहता है, अगर इतना सिंपल होता तो तुमसे कभी पूछता क्या? तुम मेरी मॉम को जानती नहीं हो, अगर उन्होंने कोई चीज़ ठान ली तो वो उसे करके रहती हैं। हानुई कहती है, अगर मैं इस बार मिल भी ली तो फिर क्या? हानिल कहता है, कुछ समय बाद मैं उन्हें बता दूंगा कि हमारा झगड़ा हुआ और ब्रेकअप हो गया। हानुई कहती है, आपको ब्लाइंड डेट पे जाना चाहिए, हो सकता है किस्मत से आपको आपका लाइफ पार्टनर मिल जाए। हानिल कहता है, अगर किस्मत है तो मुझे कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, मेरा लाइफ पार्टनर अपने आप मिल जाएगा। मगर हानुई जाने से मना कर देती है। हानिल कहता है, प्लीज़ एक और बार इस बारे में सोचो। तब हानुई उससे कहती है, वैसे मैं यहाँ पे बात करने के लिए आई थी कि मैं आपके साथ वो प्रोजेक्ट नहीं कर सकती हूँ क्योंकि मेरी वजह से सुजोंग बुटीक की तरफ से आप लोगों के ऊपर प्रेशर आ रहा है और जीवन परेशान है और वो मेरी दोस्त है, मैं उसे और मुश्किल सिचुएशन में नहीं डालना चाहती। हानिल कहता है, तुमसे किसने कहा कि वो मुश्किल सिचुएशन में है? क्या जीवन ने कहा? हानुई बताती नहीं है और बोल देती है कि मुझे ऐसा लगा। हानिल कहता है, तुम्हें नहीं लगता कि तुम एक बहुत ही इररिस्पॉन्सिबल पर्सन हो? जिस प्रोजेक्ट पे हम दोनों ने मेहनत की है तुम उसे ऐसे ही छोड़ के जाना चाहती हो। जब मैंने कहा कि हम ये प्रोजेक्ट कंप्लीट करेंगे तो करेंगे, अगर जीवन मुश्किल में है तो उस चीज़ को मैं हैंडल कर लूँगा, तो दोबारा इस टॉपिक पे हम बात नहीं करेंगे। फिर वो हानुई से पूछता है, मिस कांग हानुई तुम मेरी मदद करोगी? हानुई कहती नहीं नहीं माफ़ कीजिए, मैं आपकी मदद नहीं कर सकती हूँ और हम दोबारा इस टॉपिक के बारे में भी बात नहीं करेंगे। तभी हानिल अपने फ़ोन में उसे वो कूपन दिखाता है और हानुई से कहता है, यही मेरी विश है, अब इसे पूरा करो। हानुई परेशान हो गई थी कि इसे वो कूपन अभी भी याद है। खैर आगे हानिल वो जीवन से बात करने के लिए जाता है। वो कहता है, मैं अभी अभी मिस कांग हानुई से मिल के आ रहा हूँ, क्या सुजोंग बुटीक तुम्हें अभी भी परेशान कर रहा है? जीवन कहती है, जरूर हानुई ने आपसे कहा होगा मैं सुजोंग बुटीक का बहाना बना के उसे नेटवर्क चेंज करने के लिए कह रही हूँ। हानिल कहता है, नहीं उसने तो ऐसा कुछ भी नहीं कहा, उसने तो बस ये कहा कि वो अपनी दोस्त जीवन को किसी भी मुश्किल सिचुएशन में नहीं डालना चाहती है। जीवन कहती है, अच्छा है। हानिल को भी अब जीवन की बातें समझ में आने लगी थी। वो उससे कहता है, मिस यून तुम्हारी आंटी है क्या? जीवन हाँ बोलती है। हानिल कहता है, लगता है हानि को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि मिस यून तुम्हारी आंटी हैं। तब जीवन कहती है, हम काम और पर्सनल लाइफ को अलग अलग रखते हैं। अब जीवन जाने लगती है तब हानिल कहता है, मिस कांग हानुई तुम्हारी बहुत चिंता करती हैं। तब जीवन पूछती है, तो आपका क्या, आपको मेरी चिंता है या कांग हानुई की? हानिल कहता है, दोनों की। जीवन कहती है, लगता तो नहीं है।
ऐसे लगता है कि आपको सिर्फ उसकी चिंता है। मैंने इतने सालों में आपको चेंज होते हुए नहीं देखा, लेकिन आज आप अलग लग रहे हैं। तो दूसरी तरफ हानुई वो घर आकर के उस कूपन के बारे में ही सोच रही थी कि बिना सोचे समझे मैंने वो कूपन क्यों दे दिया, क्योंकि अब उसे हानिल की बात माननी पड़ेगी और उसकी Fake Girlfriend दोबारा से बनना पड़ेगा। खैर वहीं अगले दिन हानिल ने भी अपनी मॉम को बता दिया था कि आज उसकी गर्लफ्रेंड डिनर पे आएगी। वो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती हैं। खैर वहीं जियून वो कुछ भी करके हानुई को यहाँ से भेजना चाहती थी, इसीलिए वो सुंगमी और हानिल से कहती है जियून के टॉप का प्राइस बहुत ही ज़्यादा है, सुजोंग बुटीक और इसके प्राइस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, इसके प्रोडक्ट बिल्कुल भी नहीं बिकेंगे। हानिल को भी ये चीज़ ठीक लगती है। हानी से जाकर के वो प्राइस कम करने के लिए कहता है। हानी कहती है ये आप भी जानते हैं कि हमें कोई भी फ़ायदा नहीं होगा फिर। हानिल कहता है फिलहाल मेरी बात मानो, आगे तुम्हें फ़ायदा ज़रूर होगा। हानी गुस्से में आ जाती है। हानिल कहता है पता है मुझे कि तुम गुस्सा हो, लेकिन ये बिजनेस है, जो मैंने किया है वो बिल्कुल ठीक है। वैसे तुम्हें डिनर के बारे में तो याद है ना? हानुई कहती है हाँ याद है। हानिल कहता है इन कपड़ों में जाओगी? हानुई कहती है सोच तो रही हूँ। फिर कहती है हाँ मैं चेंज करके ही आऊँगी। अभी वहाँ पे डोक्यूंग आता है और हानिल जानबूझ करके उसके सामने हानुई से कहता है तो डिनर पे मिलते हैं। डोक्यूंग हानुई से पूछता है तुम्हें कहीं जाना है क्या? हानुई कहती है नहीं, कहीं भी नहीं। तो वहीं सुनिए अपनी बेटी से कहती है हमें दीदी को बता देना चाहिए कि हमें सुजोंग मिल गई है। कांग हानुई के साथ हमारी पहली मुलाकात अच्छी नहीं थी, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि वो हमारी जानी दुश्मन है। आफ्टर ऑल वो सुजोंग है। जीउन ये तो तूने भी देखा है कि कैसे दीदी अपनी बेटी को ढूंढ रही हैं। जीउन कहती है मैं नहीं बता सकती, क्योंकि जिस दिन सुजोंग गायब हुई थी उस दिन मैंने उसे जाते हुए देखा था, वो मेरे सामने से गायब हुई थी। ये जान करके तो जीउन की माँ भी बहुत हैरान होती है। खैर वहीं हानियुल हानुई के आने का इंतजार कर रहा था और जब हानुई रेडी होकर के आती है तो वो उसे देखता ही रह जाता है। हानुई आकर के हानियुल से कहती है क्या हुआ, मैं ठीक नहीं लग रही हूँ क्या? मैं जितना बेस्ट कर सकती थी मैंने उतना किया है। हानियुल कहता है खूबसूरत है। हानुई कहती है क्या? तब हानियुल बात घुमा के कहता है वो तुम्हारी ड्रेस खूबसूरत है। हानुई कहती है ओ अच्छा, ये मेरी बहन की है, मैं पूछ के बता दूंगी कि उसने ली कहाँ से है। अब जाने से पहले हानुई हानियुल से कहती है पहले वादा कीजिए, ये आखिरी बार है जो आपकी मैं ऐसी मदद कर रही हूँ। हानियुल उसे प्रॉमिस कर देता है। आगे वो हानुई को अपने घर ले आता है। यहाँ उसके मॉम डैड हानुई से मिलते हैं। उसकी मॉम तो हानुई को देख करके बहुत ही खुश हो जाती हैं, मगर अब तो आंटी का असली इंटरव्यू शुरू होता है। वो हानुई से बहुत सारे सवाल पूछने लगती हैं। उन्होंने पूछा था कि हानुई ने कॉलेज कहाँ से कंप्लीट किया है, लेकिन हानुई तो कभी कॉलेज गई ही नहीं। मगर हानियुल झूठ बोल देता है कि उसने एक अच्छी यूनिवर्सिटी से कॉलेज कंप्लीट किया है। आंटी और खुश हो जाती हैं। आंटी को ये भी पता चल गया था कि हानुई का खुद का बिजनेस है, तो उन्हें लगता है कि हानुई बहुत ही अमीर है। हानियुल ने आंटी के दिमाग में हानुई की इमेज बिल्कुल अलग बना दी थी। वहीं सुन ही अभी भी जीउन को समझा रही थी कि चल के सारा सच बता देते हैं, और तूने उस समय मुझे क्यों नहीं बताया कि तूने सुजोंग को जाते हुए देखा था। जीउन बोलती है उस समय वो छोटी थी और उसे सुजोंग बिल्कुल भी पसंद नहीं है, क्योंकि हर कोई उसी की तारीफ करता था, हर किसी को उसी से प्यार था, मेरी तरफ तो कोई देखता भी नहीं था। वो अपनी मॉम से साफ कहती है आप सुजोंग के बारे में बिल्कुल भी नहीं बताएंगी, वरना मैं ये घर छोड़ के चली जाऊंगी।
और वो यहाँ से निकल जाती है। जीउन के पास फ़ोन करने के लिए कोई और नहीं था, वो डोक्यूंग को ही फ़ोन करती है, अगर फ़ोन पे कुछ बोलती ही नहीं है। डोक्यूंग कहता है, तुम्हें क्या कहना है जल्दी बोलो, मैं सोने के लिए जा रहा था। जीउन ने कुछ नहीं बोला था, मगर डोक्यूंग ने उसके रोने की आवाज़ सुन ली थी। वो तुरंत उसी जगह पहुंच जाता है जहाँ वो लोग मिलते हैं। जीउन वहीं पे थी। डोक्यूंग वहाँ पहुंच के उससे कहता है, तुमने मुझे चिंता में डाल दिया, अपना फ़ोन क्यों नहीं उठा रही थी? तब वो उससे कहती है, तुम्हें पता है ना मेरे पास एक सीक्रेट है, ऐसे लगता है कि वो सबके सामने आने वाला है। डोक्यूंग कहता है, अगर ये सच तुम्हें परेशान कर रहा है तो तुम्हें सबको सच बता देना चाहिए। जीउन कहती है, तो फिर सब मुझसे दूर हो जाएंगे और मैं ऐसा नहीं चाहती हूँ। नहीं, मैं किसी को कुछ भी नहीं बताऊंगी। वो डोक्यूंग से कहती है, तुम भी मुझे पसंद नहीं करते हो ना? डोक्यूंग कहता है, नहीं मैं करता हूँ। तब जीउन कहती है, तुम झूठे हो क्योंकि मुझे तो मैं खुद पसंद नहीं करती। जीउन ने कुछ ज़्यादा ही ड्रिंक कर ली थी और डोक्यूंग उसे संभालता है। वो उससे कहता है, क्या तुम पागल हो गई हो? जीउन उसके गले लग के रोने लगती है। वहीं हानियुल हानी को उसके घर छोड़ने के लिए गया था। वो हानी से कहता है, तुम क्या सोच रही हो? हानी कहती है, आपके बारे में पता नहीं आपकी मॉम को कितनी अमीर और सक्सेसफुल लड़की चाहिए आपके लिए। हानिल कहता है, क्यों, क्या तुम मुझे डेट करना चाहती हो? हानी कहती है, नहीं नहीं, सपने में भी नहीं। मुझे तो आपकी मॉम से मिलने के बाद उस लड़की के लिए टेंशन हो रही है जिससे आपकी शादी होगी। हानिल कहते है, टेंशन मत लो क्योंकि मैं शादी नहीं करने वाला। हानी कहती है, चलो शुक्र है। हानिल उसे कहता है, थैंक यू आज मेरी मदद करने के लिए। हानी कहती है, इस थैंक यू की बहुत ज़रूरत है क्योंकि मैं सच में नर्वस थी और दोबारा से मैं ऐसी कोई मदद नहीं करने वाली हूँ। इधर हानियुल हानी को घर छोड़ने के लिए आया था तो वहीं दूसरी तरफ डोक्यूंग वो जीउन को उसके ऑफिस छोड़ने के लिए जाता है क्योंकि जीउन घर नहीं जाने वाली थी। तब डोक्यूंग उसे कहता है, तुम यहाँ अपना ध्यान रखना। जीउन उसका शुक्रिया करती है उसकी मदद करने के लिए। खैर अगली सुबह हानी की बहन उससे कहती है, मैंने सुना है आज शॉपिंग चैनल में famous baseball player Moon Sungjun आने वाला है, तो क्या मेरे लिए उसका ऑटोग्राफ लेकर क्या होगी? वहीं दूसरी तरफ हानियुल जब ऑफिस पहुंचता है तो उसने नोटिस कर लिया था कि जीउन ने कल वाली ही ड्रेस पहनी हुई है। जीउन कुछ बोलती नहीं है। तभी वहाँ पे सुंगमी आ जाती है और जीउन से कहती है, आज तो तुम्हारे शो पे फेमस बेसबॉल प्लेयर सुंगजुन आने वाला है। और तभी वहाँ पे सुंगजुन आ जाता है। वो हानिल से कहता है, बहुत दिनों बाद मिले। हानिल को उसे देख के बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। वो उठ के वहाँ से चला जाता है। तभी हानुई हानिल के साथ मीटिंग के लिए आती है। हानिल जब से सुंगजुन से मिला था वो कहीं खोया हुआ था। हानी कहती है कि आप ठीक हैं? हानिल कहता है, हाँ मीटिंग शुरू करते हैं। मगर हानिल अपनी फाइल लाना तो भूल ही गया था। हानी कहती है, कोई बात नहीं, मुझे तो ये देख के अच्छा लगा कि आप भी नॉर्मल ही हैं, वरना आज तक मैंने आपको कोई गलती करते हुए देखा नहीं है। हानिल हानी की बात पे मुस्कुराने लगता है। खैर आगे जब वो हानी के साथ जा रहा था तब उसे फिर से सुंगजुन मिल जाता है। हानी पूछती है ये कौन? तभी उसे पता चलता है कि यही वो फेमस बेसबॉल प्लेयर है। हानिल इससे ज्यादा बात नहीं करता, वो आगे जाने लगता है। मगर सुंगजुन कहता है, क्या तुझे हाई स्कूल के वो दिन याद हैं जब तू उभरता हुआ सितारा था बेसबॉल का और मुझे बेंच पे ही जगह मिलती थी, मगर तेरे एक्सीडेंट के बाद तूने बेसबॉल छोड़ दिया और आज देख तेरी जगह मैं कितना फेमस बन चुका हूँ। हानुई को इस सुंगजुन की बातों पे गुस्सा आ रही थी और ये हानियुल से कहता है, क्या तेरी टांग ठीक है या अभी भी तुझे डर लगता है बेसबॉल खेलने से? वो जाने लगता है, तब हानि कहती है रुको जरा। सुंगजुन कहता है तुम्हें ऑटोग्राफ मैं बाद में दे दूंगा। हानि कहती है वो मुझे चाहिए भी नहीं, तुम मिस्टर ली से माफी मांगो क्योंकि मैंने तुम्हारी सारी बातें रिकॉर्ड कर ली हैं। तुम चाहते हो मैं पुलिस स्टेशन जाऊं या ये रिकॉर्डिंग सोशल मीडिया पे डालूं जिससे तुम्हारे सारे फैंस को पता चल जाए कि तुम कितने गिरे हुए इंसान हो। हानिल हानि से मना करता है क्योंकि घबराहट से उसकी टांग में दर्द होने लगा था, मगर हानि भी इस लड़के से माफ़ी मंगवा के ही रहती है। आगे तो हानिल से चला भी नहीं जा रहा था और हानि कहती है आप रुकिए मैं अभी कुछ करती हूँ। आगे वो हानिल के पैर की सिकाई करने लगती है और उससे बोलती है मेरे सामने तो आप जो मन में आया वो बोल देते हैं, आज आपका मुंह क्यों बंद हो गया था? उसे आपने अच्छे से सुनाया क्यों नहीं? हानिल कहता है इस बात को दस साल हो चुके हैं और अब उसे फ़र्क नहीं पड़ता। हानि कहती है आप झूठे हैं, अगर फ़र्क नहीं पड़ता तो आपकी टांग में दर्द भी नहीं होता। मान लीजिए आपको फ़र्क पड़ता है और दर्द भी होता है। हानिल कहता है वैसे उस रिकॉर्डिंग का तुम क्या करने वाली हो? हानि कहती है कौन सी रिकॉर्डिंग? वो सादा पेन था, मैंने तो उसे बेवकूफ़ बनाया। हानिल खुश होकर हानि को थैंक यू बोलता है। खैर अब जब वो घर जाता है तो उसकी मामा से कहती हैं कि अब तू जल्दी से ही शादी कर ले। हानिल मना करता है। उसकी मामा से फिर से बहस करने लगती हैं। आज हानिल भी गुस्से में था और वो अपनी मॉम से बोल देता है ये मेरी ज़िंदगी है तो कुछ डिसीज़न मुझे भी लेने दीजिए, मेरी ज़िंदगी के सारे डिसीज़न आप ही क्यों लेती हैं? आप ही की वजह से मुझे बेसबॉल भी छोड़ना पड़ा। यहाँ दोनों के बीच में काफ़ी झगड़ा हो जाता है, मगर हानिल के डैड बाद में उसे बताते हैं उस समय डॉक्टर ने कहा था तुम दोबारा नहीं खेल सकते हो क्योंकि अगर तुमने ज़बरदस्ती की तो शायद तुम दोबारा चल भी नहीं पाते, तुम अभी ये नहीं समझ सकते। लेकिन वो डिसीज़न बिल्कुल ठीक था। हानिल कहता है मैं सब जानता हूँ, लेकिन अब मैं अपनी लाइफ के डिसीज़न खुद लेना चाहता हूँ। तो वहीं जीउन घर वापस जाती है और अपनी मॉम को पट्टी पढ़ा देती है कि हम कुछ भी आंटी को नहीं बता सकते हैं क्योंकि वो हम दोनों को कभी माफ़ नहीं करेंगी। खैर वहीं अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। आज हानुई और सुजोंग बुटीक इन दोनों की ही नए प्रोडक्ट की प्रेजेंटेशन थी। हानुई बहुत ही ज़्यादा नर्वस हो रही थी और वो नर्वसनेस कम करने के लिए दवाई भी लाना भूल गई थी। हानिल उसे कहता है परेशान मत हो, सब कुछ तुम्हारे दिमाग में है, तुम अपने दिमाग को शांत करो। हानुई कहती है आप अपने दिमाग को कैसे शांत करते हैं? तब हानिल कहता है जब तक मैच खत्म नहीं हुआ है तब तक कुछ भी खत्म नहीं हुआ है। हानि हंस देती है और उसके बाद हानिल के साथ बोलती है अभी कुछ खत्म नहीं हुआ है क्योंकि हम साथ हैं। खैर अब दोनों प्रेजेंटेशन के लिए जा रहे थे, तभी रास्ते में इन्हें मिस यून और जियून मिल जाती हैं। हानि उनसे हेलो बोल रही थी मगर तभी उसकी फाइल नीचे गिर जाती है जिस पे Sunny लिखा हुआ था। अब मिस यून वो फाइल उठाने के लिए जा रही थी और जियून घबरा गई थी। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन तो यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं बहुत जल्द।